सो welcome everybody, एक क्वेश्चन आई है जो कि संदीप रावत ने क्वेश्चन किया है C H S L two thousand nineteen eighteen के डी वी के रिगार्डिंग। इनका क्वेश्चन है कि इनके फादर्स के नेम में जो है वो गड़बड़ी हो गई है, टेंथ क्लास में जो है वहाँ पे स्पेस नहीं है और जो जो ट्वेल्थ है ग्रेजुएशन है उन सभी में जो है वो स्पेस स्पेस नहीं है और टेंथ वाले में है। ओके, तो इस केस में जो है वो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला जो है वो इनके टेंथ में है और ऐसे जो है वो इनके ट्वेल्थ में लिखा हुआ है या फिर ग्रेजुएशन और सभी जगह ऐसे लिखा हुआ है। तो क्या जो है वो डीवी में मैं रिजेक्ट हो जाऊँगा और फॉर्म भरते टाइम जो है वो टेंथ के अकॉर्डिंग सारा कुछ भर दिया था। तो देखिए टेंथ के अकॉर्डिंग आपने अगर सारा कुछ भर दिया है और twelfth Aadhaar card PAN card इन सभी में जो है वो आपका अगर नीचे वाला जो मैंने जो मार्क किया है अगर ऐसा है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अगर ऐसे भी हो तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है कि हाँ आपने जो है वो टेंथ और ट्वेल्थ में तो पहला आपका अलग है और अगर एसएससी में कुछ भी जो है वो स्पेलिंग मिस्टेक ये सभी रहती है तो वो वहाँ पे अमेंड करने का आपको मौका मिलता है। ओके, तो इस बात के लिए तो आप चिंता नहीं करें कि एसएससी में जो भी आपने लिखा है तो वो सभी अमेंड हो जाएगी। एक बात आप वहाँ पे जाके कंफर्म कर ले कि आपको भरना कौन सा चाहिए, मीन्स ये वाला आपको भरना चाहिए या फिर ये वाला भरना चाहिए। जब आप वहाँ पे जाएँ तो वेरीफाइंग ऑफिसर जो जैसा आपको राय दे वही करें, लेकिन इससे जो है वो अच्छा है कि आप जो है एक एफिडेविट भी बनवा लें कि टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट में आपकी जो है ये गलती हो गई थी, जहाँ पे जो है वो गलती से जो है वो स्पेस जो है वो बोर्ड के द्वारा ही किया गया है, आपके द्वारा जो है वो कुछ नहीं किया गया है। और हालाँकि जो है वो स्पेलिंग ये सभी में बस स्पेस का प्रॉब्लम है कि सोने और सोने के बीच में जो है यहाँ सोने और लाल के बीच में जो है स्पेस मिला है, यहाँ पर जो है नहीं मिला है। तो आप जो है कि एफिडेविट अभी बनवा लें और डीवी में अपीयर हो और वहाँ पे जो है वो पूछेंगे आपसे कि कौन सा सही है, तो आप अभी देख लेना कि आपके और सभी डॉक्यूमेंट्स में जो है वही आप देना। जैसा कि आप कह रहे हैं कि ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में जो है वो नीचे वाला है, ओके, आपका जो है वो ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में ये वाला है, तो आप यही वाला जो है वो उन्हें कहना है कि सर यही वाला फिल कर दो आप, क्योंकि टेंथ वाले में बस एक जगह गड़बड़ी है और सभी जगह गड़बड़ी नहीं है। तो उससे अच्छा केस है कि आप जो है वो टेंथ वाले को जो है वो अब जो है वो डिस्कार्ड करके चलो और नीचे वाला अगर आपका सभी जगह है तो उसे ही जो है आप मान के चलो और वही जो है वो सब जगह देना, तो कोई भी जो है वो बड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड होप कि you will like the answer and please subscribe channel. Have a good day.